Hello everyone, welcome again to Mask Reactions. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग ठीक हैं। और रिएक्शन करने लगी हूँ एक वीडियो पर जो कि है the evil side of MC Stan, जो मुझे इंस्टाग्राम पर ही किसी ने भेजी है। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सो let's see इस वीडियो में क्या है। अगर तो कुछ पॉजिटिव चीज़ है mc stan के बारे में तो अच्छा है, अगर कुछ नेगेटिव चीज़ है तो वो देख लेते हैं कि क्या है, क्या कहा गया है, किस पॉइंट ऑफ व्यू से किसने क्या बोला है। सो let's see, channel को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और जो mc stan fans हैं वो तो जानते हैं कि वो कितना अच्छा है दिल का, और जो उसको अभी तक समझ नहीं पाए वो भी आहिस्ता आहिस्ता समझ ही जाएंगे। वैसे भी स्टैन की स्टार्टिंग से लेकर अब तक जर्नी देखो तो स्टैन में अब काफ़ी मेच्योरिटी है। लेकिन let's see video में क्या है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना and let's play the video.
Hello guys and welcome back to our YouTube channel. क्या आप भी अपने क्लाउड में एक भारी छलांग लगाना चाहते हैं? क्या आप भी सोशल मीडिया पे हर महीने 1 मिलियन से ज्यादा फॉलोअर्स गेन करना चाहते हैं? क्या आप भी इंडिया का सबसे बड़ा रियलिटी टीवी शो जीतना चाहते हैं? तो गाइस इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना और सब्सक्राइब बटन को तोड़ देना और बेल आइकन दबा लेना और मेरे बताए ये 4 टिप्स फॉलो कर लेना।
अच्छा। <laughs>
टिप नंबर 1, हर इंसान की इज्जत करें।
अरे लोखंड वाले मैं घुस के मारूंगा, निकलने दे एक बार।
Always respect women
मैं आंटी है तू,
और स्पेशली सबकी मम्मियों का ध्यान रखें और हमेशा अपने साथ काम करने वालों को इज्जत दें
ये तो टॉन्ट है, ये टॉन्ट किया जा रहा है।
MC Stan Altaf has threatened me. उसने मेरे को मारने की धमकी डाली है, गायब करने की धमकी दी है, मेरे को मारा भी है।
और कभी भी अपने फॉलोअर्स को गलत तरीके से इन्फ्लुएंस ना करें।
बाहर निकल तेरी, मेरे फैंस लोग देख रहे हैं लोग।
तो बिग बॉस 16 के विनर के अनाउंसमेंट के बाद से काफी सारे लोग शॉक्ड हैं, क्योंकि उन्हें बिल्कुल भी एक्सपेक्टेड नहीं था कि एक बस्ती से आने वाला लड़का और एक वुमेनाइजर देश के सबसे बड़े रियलिटी शो का विनर बन जाएगा।
Womaniser, a strong word.
तो mc stan के सबसे पहले वायरल सॉन्ग्स में से था समझ मेरी बात, जिसमें उन्होंने डिवाइन और एमीवे दोनों को डिस किया था और वो सॉन्ग काफी कंट्रोवर्सीज में भी रहा था, जिसकी वजह से mc stan को काफी एक्सपोजर मिला था। और फिर क्या, फिर mc stan song drop करते गए और उनके साथ उनकी पब्लिक जुड़ती चली गई। लेकिन क्या इतना ही आसान है किसी चीज से बच के निकल लेना? क्योंकि अगर तुम अपनी गर्लफ्रेंड को अटैक करोगे तो शायद तुम जेल के अंदर होंगे, बिग बॉस के घर के अंदर नहीं। और वहीं तुम अपनी ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए अपने दोस्त को स्टैब करा दोगे तो तुम जेल के अंदर रहोगे, किसी रियलिटी टीवी शो में नहीं।
इसके प्रूफ्स किधर हैं यार?
तो अब ये कहानी है 12 अक्टूबर 2020 की, जब mc stan के सबसे क्लोज फ्रेंड्स सनी और आकाश के ऊपर एक FIR file होती है। सनी और आकाश ने अपने ही दोस्त का एक मर्डर प्लान किया था जिसका नाम था प्रशांत, और अपने प्लान के चलते उन्होंने प्रशांत को स्टैब कर दिया। और उस पर जानलेवा हमला करने का Reason था कि प्रशांत उनकी ऑनलाइन फिरकी ले रहा था।
ओहो, is that true?
और इसी इंसिडेंट के बाद सनी और आकाश के ऊपर मुंबई वकोला पुलिस स्टेशन में FIR file हुई। उनके ऊपर सेक्शन 307 के तहत अटेम्प्ट टू मर्डर के चार्जेस भी लगे और ये एक बहुत ही ब्रूटल अटैक था। विक्टिम के हाथ और पेट पे इसके काफी गहरे कट्स भी थे। और इसके बारे में mc stan ने अपने इंस्टाग्राम पे एक स्टोरी भी पोस्ट की थी, जिसमें कि तुम देख सकते हो कि प्रशांत कैसे इंजर्ड बैठा हुआ है। और इस स्टोरी के नीचे लिखा था, भाव नहीं घाव मिलेगा। तो mc stan को इस इंसिडेंट पे रिग्रेट होने की बजाय नाज है।
He was immature यार।
तो इसके बाद आकाश और सनी को जेल भेज दिया गया और mc stan ने इस चीज को ब्रैग करते हुए अपने रैप में भी मेंशन किया है।
अब I don't think so past को लाना चाहिए।
थोड़ी देर रुक,
और mc stan की एक्स कजाशी, जिससे ब्रेकअप होने के बाद mc stan ने अपने फैन से उनको काफ़ी हेट पड़वाई थी और mc stan के ही दोस्तों ने उसकी एक्स को अटैक भी किया था।
मैंने लाइव में सुना था, उसने कहा था किसी को हेट मत दो, सो ये बिल्कुल ऑपोजिट बोला जा रहा है।
उन लोग मेरे को फॉलो किए, या आकाश करके एक है वो, एंड वर्धमान और 2-3 थे। मेरे को अकेले मारने के लिए इतने सारे लोग लाए। अभी कैसे गैंगस्टर हैं इन लोग।
और कमाल की बात यह है कि वर्धमान आज mc stan को मैनेज करता है। इस इंसिडेंट के बाद भी इन तीनों के ऊपर एक FIR दर्ज हुई थी, जिसमें सनी और आकाश के साथ वर्धमान का भी नाम था। तो अब mc stan और उसके होमीज गैंगस्टर बन के किसी को भी अटैक कर देते हैं या किसी को भी हैरेस करने लगते हैं, वो भी जब भी उनका मन करे,
That was wrong अगर सच है तो।
जिसका एक प्राइम एग्जांपल ये भी है। तो mc stan ने अपने वीडियो शूट के लिए एक क्रू को हायर किया, जिसमें से एक क्रू मेंबर का चैनल तुम्हें यूट्यूब पे माइकी टीवी के नाम से भी मिल जाएगा। तो अब खुशी खुशी इस वीडियो का शूट खत्म हो जाता है और शूट खत्म होने के बाद mc stan को इस वीडियो का आउटपुट पसंद नहीं आता। और वीडियो का आउटपुट ना पसंद आने का एक रीज़न ये था कि उस गाने के शूट में mc stan के साथ में जो फीमेल एक्ट्रेस लीड में थी वो कुछ सीन्स करने में कंफर्टेबल नहीं थी। तो अब mc stan और उसकी टीम ने इस क्रू को अपने स्टूडियो में बुलाया और उनके साथ मिसबिहेव करने लगे,
आकाश स्लैप्ड मी ट्वाइस। इन लोग मेरे आंख पे सब लोग चढ़े, मैं कुछ नहीं कर पाया।
उनके साथ मारपिटाई की, उनके लैपटॉप्स और फोन छीन लिए, उन्हें अब्यूज किया और उन्हें पे करने के बजाय उल्टा उन्हीं से वीडियो का खर्चा मांगने लगे।
मतलब टीनेजर्स थे तो टीनेजर्स से ऐसी बेवकूफ़ियाँ हो जाती हैं अक्सर।
बात कर रहे, स्टैंड पीछे से गाली दे रहे, चिल्ला रहे हो। 5 जन खड़े जो मेरे को फोड़ डालेंगे, मार डालेंगे। इन्होंने पहले लड़की के साथ किया है बाहर रास्ते पे, मैं तो इन लोग के घर पे हूँ, मतलब मेरे साथ क्या क्या हो सकता है। करेगा तेरी माँ को गायब करेगा, तेरे को मालूम नहीं क्या सिद्धू मूसेवाला का जो मर्डर लोग हैं उन लोग भी अपने हैं।
और भी बहुत सारे एविडेंस और इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन तुम्हें माइकी टीवी के चैनल पे मिल जाएगा।
गाड़ी भी नहीं लोग क्या अभी रिक्शा में घूम के एंडिंग तक।
जहां एक तरफ आप खुद को इतना सेंसिटिव दिखाते हो, क्या इतना ही ईजी है अपनी पर्सनैलिटी को स्विच कर लेना? ह्यूमन एरर एक बहुत ही common सी चीज़ है।
He is sensitive, वो उसका रियल फेस नहीं था, he was just immature.
इवन मैंने अपने कॉर्पोरेट करियर में खुद काफ़ी सारे एरर्स किए होंगे और शायद आपने भी किए हों, लेकिन इस तरह से किसी को अब्यूज़ और बुली करना किसी भी सिनेरियो में जस्टिफाइड नहीं है। और इतना सब होने के बावजूद भी लोग अपनी आंखों पे पट्टी पहने हुए हैं।
Agreed.
और ये एविडेंसेस हमें कहीं डार्क वेब से छांट के नहीं लाने पड़े, ये इंटरनेट पे बहुत ईजिली सामने सामने अवेलेबल है। और यही सेम टॉक्सिसिटी इसके गानों में, वीडियोज़ में और इंस्टाग्राम लाइव में भी रिफ्लेक्ट होती है। गाने में लड़कियों को are word बोलना और अब्यूज़ करना mc stan के लिए एक बहुत ही कॉमन प्रैक्टिस है।
ये रैपर्स वाला ये काम मुझे भी सही नहीं लगता।
अब इस गाने पे 17 मिलियन से भी ज़्यादा व्यूज़ हैं।
हर रैपर अपने गाने में abusive language use करते हैं।
अब अगर 1% लोग भी mc stan की इस आइडियोलॉजी को सपोर्ट करने लग जाएं तो वो नंबर होता है 17,000। तो अब अगर ये 17,000 लोग इन फ्यूचर कभी रिलेशन में आएंगे तो इनको अपनी गर्लफ्रेंड को गाली देना और हरेस करना गलत नहीं लगेगा। एज एन एडल्ट हम बहुत ही सेंसिटिव रिलेशनशिप्स डेवलप करते हैं और ऐसे गाने सुन के लोग गलत इन्फ्लुएंस हो सकते हैं, which can eventually ruin your relationships. और फिर इसकी अकाउंटेबिलिटी तुम्हारा फेवरेट रैपर और क्रिएटर नहीं लेगा। तो अब असली प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि जो बच्चे mc stan को एडमायर करते हैं और उसके सॉन्ग्स को फॉलो करते हैं उनको ये सब टॉक्सिक नहीं लगता, क्योंकि उन्होंने अपने इस बबल के बाहर ज़्यादा कुछ एक्सप्लोर ही नहीं किया।
टाइम गुजर गया है वो वाला, नाउ आगे बढ़ो।
तो जो कुछ भी mc stan अपने गानों में बोल देगा और अपनी लाइव वीडियोज़ में कह देगा, उनके लिए वही सच है।
तो अब कुछ लोग बोलेंगे कि पंजाबी इंडस्ट्री में भी तो ऐसे गाने बनते हैं कि जिसमें नशे, गन्स और पार्टीज को ग्लोरीफाई किया जाता है, तो उससे तो कोई फर्क नहीं पड़ा, तो आप mc stan को ही टारगेट क्यों कर रहे हो? तो अब अगर हम इन गानों का इन्फ्लुएंस पंजाब के ऊपर देखें तो ऐसे म्यूजिक के यंगर जनरेशन में फेमस होने के बाद पंजाब में गन कल्चर काफी ज्यादा बढ़ गया है। जो पंजाब एग्रीकल्चर और हेरिटेज के लिए जाना जाता था, आज वहाँ की यंगर जनरेशन के बीच ड्रग प्रॉब्लम्स काफी सीरियस हो गई हैं। और बिग बॉस जीतने के बाद जब mc stan की पॉपुलैरिटी ऑल टाइम हाई है, अब जब भी वो अपने गानों में अपने इन टॉक्सिक बिलीफ्स को ग्लोरीफाई करेगा तो अब तो किसी भी लड़की को ये वर्ड्स बोलना और हैरेस करना काफ़ी नॉर्मल हो जाएगा।
वो नहीं करेगा, वो मेच्योर हो चुका है। उसने बोला है कि अब वो पहले से बहुत मेच्योर है।
और फिर इन सब पॉइंट्स को डिफेंड करने के लिए ये बोलते हैं, ए ये अंडरग्राउंड इंडस्ट्री है, हिप हॉप इधर ऐसे ही चलता है। पर एज अ आर्टिस्ट तुम्हारी भी तो कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, और शायद इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को डिवाइन ज़्यादा अच्छे से समझते हैं। डिवाइन जो कि एक बहुत ही सिमिलर बैकग्राउंड और स्टोरी शेयर करते हैं, उन्होंने खुद को as an artist MC Stan से काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रेजेंट किया है। बेसिकली डिवाइन का इन्फ्लुएंस पब्लिक पे ये रहा है कि तुम कैसे बस्ती से निकल के लाइफ में कितना कुछ बेटर कर सकते हो। और आपने ये भी देखा होगा कि डिवाइन अपनी गर्लफ्रेंड सवीना को अपने गानों में कितने अप्रोप्रिएट तरीके से और कितना रिस्पेक्टफुली मेंशन करते हैं। सो एज एन आर्टिस्ट तुम्हारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि तुम्हारी ऑडियंस कहीं पे भी जाके केओस ना क्रिएट करे और वो तुम्हारे लाइफ एक्शन से इन्फ्लुएंस होके कोई भी गलत स्टेप ना ले।
ये सही है, एग्रीड।
और बिग बॉस में भी किसी कंटेस्टेंट की बहस अगर mc stan से हो गई तो अगले ही दिन उस कंटेस्टेंट के सोशल मीडिया हैंडल का कमेंट सेक्शन गालियों से भर जाया करता था। वहां पे गालियां, डेथ थ्रेट्स और रेप थ्रेट्स की मार्केट लग जाया करती थी। और अगर तुम्हें इसका लाइव एग्जांपल देखना है तो हमारी वीडियो का एक कमेंट सेक्शन चेक कर लेना। अब तक तो mc stan भाई की आर्मी एक्टिवेट हो गई होगी। सपोज अगर 10 फरवरी को किसी कंटेस्टेंट की लड़ाई mc stan से हो गई तो 11 तारीख को उसका कमेंट सेक्शन ऑटोमेटिकली गालियों से और रेप थ्रेट से भर जाया करता था। और जब अर्चना और mc stan के बीच में बीफ हुआ जिसमें mc stan ने उनको शेवड़ी बुलाया, वाह यार MC भाई is so savage.
रेप थ्रेट्स तो मैंने देखे नहीं है वैसे।
उसके बाद भी अर्चना के कमेंट सेक्शन में अनलिमिटेड रेप थ्रेट्स आए थे। और ये चीज़ किसी की भी मेंटल हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल हो सकती है। और बिग बॉस 16 का सबसे वायरल मोमेंट mc stan और शालीन की फाइट, जिसमें mc stan ने उन्हें बोला था कि मेरी पब्लिक तेरे को बाहर देख लेगी और बाहर मिल, बाहर से उठा लूंगा। इस फाइट के बाद mc stan के फैंस शालीन के घर के बाहर पहुंच गए और उनको डेथ थ्रेट्स देने लगे, जिसकी वजह से शालीन के पेरेंट्स को एक लेटर लिखना पड़ा कि उनके लड़के की जान खतरे में है।
ओहो, गुस्से में कह दिया यार, वो रियल में थोड़ी कुछ करेगा। But I can understand him, मैं इसकी बात भी अच्छी तरह समझ पा रही हूँ।
तो अब ये किसी के लिए भी कितना ज्यादा fearful moment होगा कि 50-100 लोग तुम्हारे घर के बाहर बाइक्स पे घूम रहे हैं और वो तुम्हारे बच्चे को मारने की धमकी दे रहे हैं।
He is not wrong actually.
तो अगर आपका फेवरेट सेलिब्रिटी किसी को भी डेथ थ्रेट दे तो क्या तुम उसे सपोर्ट करोगे? No, unless you are MC Stan fan. एक तरफ तो तुम क्लेम कर रहे हो कि तुम हिप हॉप के थ्रू अपने कल्चर को रिप्रेजेंट कर रहे हो,
मेरे को मत सिखाओ मॉरल्स, एथिक्स, कल्चर।
ये सब जो है ना प्रिंसिपल्स, मेरे को मत सिखाओ भाई लोग।
और दूसरी तरफ तुम्हारे गानों के लिरिक्स में आते हैं लड़कियों को are word बोलना, तो ये आखिर यहाँ पे कौन सा कल्चर रिप्रेजेंट हो रहा है? ये तो हमारा कल्चर नहीं है।
पैसे लक्ष्मी है, लक्ष्मी नहीं ब्रो, पेपर से।
मैं तो स्टार्टिंग से खिलाफ हूँ रैप के अंदर गालियों के, चाहे वो किसी का भी रैप हो,
एक तरफ दिवाली पे घर आई लक्ष्मी की हम पूजा करते हैं और दूसरी तरफ उसी लक्ष्मी को हम सिर्फ कागज का टुकड़ा और नोट बोल रहे हैं। ये भी हमारे कल्चर में नहीं है। और ये गैंगस्टर शेट और अपने इधर तो ऐसे ही चलता है से भी अपना कल्चर रिप्रेजेंट नहीं होता। I think इससे कोई और कल्चर जरूर रिप्रेजेंट हो रहा है। पहले तो खुद को ओरिजिनल बोल दो और फिर वेस्टर्न कल्चर के फुटप्रिंट्स फॉलो कर लो, और फिर अगर तुम्हें कोई पकड़ ले तो फिर उसको बोल दो कि ये इधर ऐसे ही चलता है, ए मालूम है ना मेरे को मत सिखा, मैं सब पढ़ के आया हूँ इधर। तो अब आपने भी नोटिस किया होगा कि कोई भी इन्फ्लुएंसर mc stan के बारे में कुछ भी नेगेटिव बोल दे तो उसको कमेंट सेक्शन में भर भर के हेट आने लगती है,
क्योंकि उसकी आर्मी काफ़ी स्ट्रांग है, उसकी फैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है।
क्योंकि इनकी पीआर टीम ने और इनके फैंस ने मिलकर इंटरनेट पे ऐसे ग्रुप्स बनाए हुए हैं जिसका यूज ये दूसरे लोगों की वीडियो पे रेड मारने के लिए करते हैं। ऐसे वीडियोस के लिंक इन ग्रुप्स में फॉरवर्ड किए जाते हैं और फिर mc stan army अपने काम पे लग जाती है। और इनका ऑब्जेक्टिव ये होता है कि इनके अगेंस्ट इंटरनेट पे कोई भी ना बोले। अब भले ही हनी सिंह और बादशाह जैसे आर्टिस्ट ने भी पास्ट में कितने ही मिस्टेक किए हों, लेकिन उन लोगों ने कभी भी पब्लिक में अपनी इन मिस्टेक्स को ब्रैग नहीं किया और ना ही उन्होंने कभी अपनी ऑडियंस का मिसयूज किया किसी को रेड डलवाने के लिए और किसी पे मास अटैक कराने के लिए। तो सिर्फ कुछ मिलियन व्यूज लाने से, महंगी ज्वेलरी पहनने से और वाइड फैन बेस होने की वजह से तुम इन सीरियस एलिगेशंस और अपने इस टॉक्सिक बिहेवियर को जस्टिफाई नहीं कर सकते। अगर तुम्हारे पास एक डाई हार्ड फैन बेस है तो तुम्हें कोई भी क्रिमिनल एक्टिविटी करने का टिकट नहीं मिल जाता।
टॉक्सिक बिहेवियर होगा, बट अब I think काफ़ी चेंज आएगा स्टैन में।
उल्टा तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि तुम अपने फैंस को एजुकेट और इन्फ्लुएंस करो कि वो मेरे आर्ट और मेरे लाइफ इंसिडेंट की वजह से ऐसे activities में इन्वॉल्व ना होने लगे।
Exactly, no doubt he is right.
लेकिन अगर वो यहाँ पे ऐसा करेंगे तो उनका प्रमोशन कैसे होगा और अल्टीमेटली इसका नेगेटिव इफेक्ट उनकी मार्केटिंग के ऊपर पड़ेगा। और तुम अपने आर्ट के नाम पे कुछ भी ऐसा वैसा ग्लोरीफाई नहीं कर सकते क्योंकि ये कोई कॉमेडी शो नहीं चल रहा, this is real life. लेकिन mc stan को लगता है कि ऐसी कंट्रोवर्सीज करने से और लोगों पे हेट डलवाने से उनकी एक डोमिनेंट इमेज बनी रहेगी। और अगर इसी लॉजिक से बाकी के सिंगर्स, रैपर्स और क्रिएटर्स भी चल पड़े तो पूरे इंटरनेट पे केओस क्रिएट हो जाएगा। सब अपनी पब्लिक को बोलेंगे जाओ इस शेमड़े को गाली दो, ये जाके इसके कमेंट सेक्शन में बताओ कि इधर तो ऐसे ही चलता है। और एज ए इन्फ्लुएंसर मैं भी कभी ये नहीं चाहूंगा।
Okay, so basically सारा जो मकसद था इस वीडियो का वो समझ में आ चुका है। सो ये तो ऑब्वियसली जब ये वाक़या हुआ था बिग बॉस में लड़ाई वाला, तो सब ने कहा, जब स्टैन के मुंह से कुछ ऐसी चीज़ निकल जाती है अक्सर, सो वो सभी बेशक उसके सपोर्टर हों या उसके सपोर्टर ना हो, सभी कहते हैं कि ये थोड़ा सा गलत उसने कर दिया है। तो वो भी उसको फिर वीकेंड पर जो है उसके जो भुगतना तो पड़ गया था उसको। लेकिन मुझे लगता है कि जो पहले वाले सॉन्ग्स की बात की जा रही है या जिस तरह से उसके बिहेवियर की बातें की जा रही है, वो एक बहुत पहले की बात है। वहाँ पर वो जितने भी होमीज थे स्टैन के या स्टैन था, ये सब जितनी भी टीम थी वो सब टीनेजर्स थे, तो टीन एज में इस तरह की थोड़ी बेवकूफ़ियाँ हो जाती हैं, ठीक है। लेकिन अब I think वो इतना मेच्योर तो हो चुका है कि वो अब इस तरह के सॉन्ग्स या इस तरह के कोई भी कंटेंट जो है या इस तरह की कोई भी चीज़ नहीं करेगा जिससे शायद कोई ऑफेंड हो सकता है।
तो जिसने ये वीडियो बनाई है उसका पॉइंट ऑफ व्यू मुझे अच्छी तरह से समझ आ गया है। वो अपनी जगह पे बिल्कुल ठीक कह रहा है, वो बिल्कुल भी गलत नहीं कह रहा, लेकिन I think move on करना चाहिए। आगे देखते हैं अब आगे स्टैन की अब जो नई शुरुआत होने वाली है वो कहाँ पर जो है वो स्टैन को पहुंचाती है। सो ये वीडियो जो है वो बिल्कुल भी माइंड करने की ज़रूरत नहीं है, because इसमें भी कुछ फैक्ट्स थे और जो कुछ फैक्ट्स ये भी हैं कि mc stan जो है वो काफ़ी जो है वो थोड़ा सा चेंजिंग आ चुकी है बिग बॉस के बाद से, उसने बहुत कुछ सीखा है, उसने रियलिटी देखी है और जो भी वो एक गैंगस्टर बनना, वो जस्ट कूल बनने के लिए बहुत से रैपर्स ऐसे कह देते हैं, बट इसका मतलब ये नहीं है कि वो बूढ़े हैं या वो किसी को मार ही देंगे, ऑब्वियसली ऐसा नहीं होगा। So let's see, I hope कि स्टैन जो है वो पहले से काफ़ी ज़्यादा मैच्योर है। वैसे भी stan army जो है वो इतनी ज़्यादा मशहूर हो चुकी है कि हर कोई stan army से डरता है, लेकिन इतना नेगेटिव भी मत करो अपना, थोड़ा पॉजिटिव इमेज stan army को भी अपना बनाना चाहिए। सो पीस के साथ चलो, सब मिलकर चलो। बिग बॉस ख़त्म हो चुका है, लड़ाई झगड़े ख़त्म हो चुके हैं, अब स्टैन आगे बढ़ता जाएगा, उसको सपोर्ट करो, हम सब उसको सपोर्ट कर रहे हैं। बस पॉजिटिव वे में आगे बढ़े तो I think ज़्यादा अच्छा है, और वो I think positive way में ही आगे बढ़ रहा है और अब बढ़ेगा मज़ीद। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और इस वीडियो का जो आंसर भी दिया हुआ है बहुत लोगों ने, उनमें से भी मेरे पास वीडियोज़ आई हुई हैं, उन पर भी ज़रूर रिएक्शन करूँगी। सो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।